जब हम tirhut snatak क्षेत्र में चुनाव लड़ने के लिए निकले थे तो हम लोग मुट्ठी भर लोग थे, आज हमारे साथ लाखों लोग हैं। हम लोग ईमानदारी से बोलिए, एक रुपया बिना कर्मचारी कोई काम करता है क्या? फिर भी हम तो वो दलों के नेता कहाँ रहते हैं जिनकी सरकार में हम हैं, उनके नेता हमारे यहाँ पता है कौन है, हमारे महनार में कौन है, पांच दिन से कहाँ भोज चल रहा है।
नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। tirhut snatak क्षेत्र का चुनाव जिसकी चर्चा अब हर ओर हो रही है, कारण है कि यहां पर जेडीयू ने उम्मीदवार बनाया है अभिषेक झा को, दूसरी ओर आरजेडी ने मैदान में उतारा है अपने प्रत्याशी गोपी किशन को। तो वहीं Chirag Paswan से बगावत करने के बाद tirhut snatak क्षेत्र से निर्दलीय तौर पर खड़े हुए हैं राकेश कुमार रोशन। दरअसल राकेश कुमार रोशन पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं, जैसा कि हमने आपको इससे पहले भी बताया था कि वो राघोपुर से प्रत्याशी रह चुके हैं बिहार विधानसभा चुनाव में और tejashwi yadav के खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं। हालांकि उस समय में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन अब निर्दलीय तौर पर वो खड़े हुए हैं। उन्हें एमएलसी बनना था और tirhut snatak क्षेत्र के लिए उन्हें काम करना था। तो अब ऐसे में मुकाबला दिलचस्प है क्योंकि rakesh raushan काफी समय से जनसंपर्क कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के विजन को लेकर के आगे जा रहे हैं। उन्होंने पहले भी कहा है कि उन्होंने Chirag Paswan से बगावत जरूर की है, लेकिन उनके आइडियोलॉजी पर काम भी करेंगे। अब ऐसे में जिस तरीके से लगातार rakesh kumar raushan अपना जनसंपर्क साध रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं और लोगों के बीच दावा कर रहे हैं कि जो वादे उनके द्वारा किए जा रहे हैं उसे पूरे किए जाएंगे, तो ऐसे में अपने संबोधन में और भी क्या कुछ कह रहे हैं, सीधे तौर पर लोगों से वोट की अपील कैसे कर रहे हैं, आइए आपको सुनाते हैं।
जो बैठे हैं सब मेरे पिताजी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर वैशाली में राजनीतिक रूप से और आप लोगों के विकास के लिए हमेशा लड़ते रहे हैं, संघर्ष करते रहे हैं। इन लोगों की, ये लोग पहचान के मोहताज नहीं है। और आज जब हम tirhut snatak क्षेत्र में चुनाव लड़ने के लिए निकले थे तो हम लोग मुट्ठी भर लोग थे, आज हमारे साथ लाखों लोग हैं। कल सीतामढ़ी में कार्यक्रम हुआ है और पहली बार स्नातक वोटरों का कार्यक्रम रीगा खेल मैदान में हुआ है, जो आज तक के इतिहास में कभी स्नातक वोटरों का इस तरह का वैशाली से उठकर सीतामढ़ी गए और वहां पे खेल मैदान में कार्यक्रम हुआ। तो एक लोगों में जिज्ञासा है कि tirhut snatak क्षेत्र में चुनाव कैसे होता था, किसी को पता ही नहीं था। इसी क्रम में जब हम लोग कार्य करना शुरू किए तो आप वोटरों की संख्या देख रहे हैं, आज वोटरों की संख्या डेढ़ लाख के करीब है। कभी नब्बे हजार हुआ करता था और आप सबने, आप सबकी मेहनत, आप सबका योगदान है कि आप स्नातक भी किए और मेहनत करके जो स्नातक किए हुए हमारे बड़े बुजुर्ग हैं, माताएं बहनें हैं, उनको इससे जोड़े भी। घूसखोरी चल रही है। कहाँ जाते हैं दलों के नेता, कार्यकर्ता जो आपसे वोट मांगने आएंगे उनसे सवाल कीजिए करना जरूरी है कि जब हम लैंड में सर्वे में कराने के लिए डेली ब्लॉक जाते हैं, एक जगह आप दिखाई नहीं देते हैं। कर्मचारी बिना पैसे दिए हुए कर्मचारी, एक आप लोग ईमानदारी से बोलिए, एक रुपया बिना कर्मचारी कोई काम करता है क्या? फिर भी हम तो वो दलों के नेता कहाँ रहते हैं जिनकी सरकार में हम हैं, उनके नेता हमारे यहाँ पता है कौन है, हमारे महनार में कौन है, पांच दिन से कहाँ भोज चल रहा है, कितनी ताकतवर है, पूरे वैशाली से लेकर पूरे बिहार को पांच दिन से खिला रहे हैं। लेकिन उनको कम से कम महनार विधानसभा में लैंड सर्वे बिल पर रोकना चाहिए ना, घुसखोरी बंद कराना चाहिए ना। लेकिन सब लोग मिली, मिली भगत किए हुए हैं थे, इसके बाद वो पूछते ही नहीं थे। उनको जीतने का तरीका पता था। ईमानदारी से आप लोग सोच के देखिए वो कैसे जीतते थे। राजद की, राजद के तरफ से डील करके फाइनल करके वो चुनाव जीतते रहते थे। उसका फायदा क्या मिलता था उनको कि न वो nitish kumar के आदमी बन पाए, न राजद के आदमी बन पाए। आप विधान परिषद के चेयरमैन बनने की बात हो, देखिए आप सोच के देखिए विधान परिषद का चेयरमैन कौन बनता है। वही व्यक्ति बनता है जब महागठबंधन में जो राजद और जदयू के दोनों के करीब हो तो बन गए विधान परिषद के चेयरमैन। आप बताइए, पहला बार देवेश बाबू है जो महागठबंधन में ही घोषणा कर देते हम सीतामढ़ी से चुनाव लड़ेंगे।
तो सुना आपने किस तरीके से लोगों के को संबोधित करते हुए राकेश कुमार रोशन tirhut स्नातक क्षेत्र से प्रत्याशी हैं और इस क्षेत्र के लिए कितना विकास करेंगे, कितना काम करेंगे, वो साफ तौर पर कहते नजर आ रहे हैं। और 5 दिसंबर को ये चुनाव होना है, ये भी आपको बता दें। tirhut snatak क्षेत्र का जो चुनाव है वो 5 दिसंबर को होगा और 9 दिसंबर को इसके परिणाम सामने आ जाएंगे। ऐसे में तमाम जितने भी प्रत्याशी अपनी अपनी किस्मत आजमाने के लिए क्षेत्र में निकल चुके हैं और अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ निकलकर परिणाम सामने आता है। darsh news में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक करें और हमें Twitter और Instagram पर भी फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।